सबको नमश्कार कल दिल्ली में 503 केस थे और पिछले 24 घंटे में आज 523 केस हैं तो पिछले 24 घंटे में 20 नए कोरोना के केस आए हैं इन 20 में से 10 मरकज के हैं और बाकी 10 दूसरे हैं तो 523 टोटल केस जो दिल्ली में हैं उसमें मरकज के 330 केस हैं जो विदेशों से लौट के आए थे और विदेशों से कोरोना लेके आए थे ऐसे 61 लोग हैं साथ लोगों की टोटल अभी तक मृत्ति हो गई है पिछले 24 घंटे में एक व्यक्ति की मृत्ति हो गई है 25 लोग ICU में हैं 8 लोग वेंटिलेटर पे हैं बाकी लोगों की स्थिती स्टेबल है पिछले कुछ दिनों में शायद आप लोगों को ऐसा लगा होगा कि दिल्ली के अंदर केस बड़ी तेजी से बढ़ रहे हैं मैंने पिछले दो दिन में भी कहा था कि एक कारण उसका है कि मरकज के केस बहुत तेजी से बढ़े जैसे 523 में से 330 केस तो मरकज के ही हैं मरकज के केस बहुत जादा थे जिसे बढ़े जिस वज़े से और दूसरा एक कारण है कि अब हमें टेस्टिंग किट मिल रही हैं तो हमने टेस्टिंग बहुत बढ़ा दिये पिछले कुछ दिनों में और हम चाहते हैं कि जो भी टेस्ट कराना चाहे उसका टेस्ट हो और ताकि जो कोरोना के पेशेंट्स हैं उनको ऐडेंटिफाई किया जा सके उनको ट्रीट किया जा सके उनके कॉन्टेक्स को ऐडेंटि में कामयाब होंगे ये दूसरे देशों में भी जैसे साउथ कोरिया सबसे कामयाब माना जाता है साउथ कोरिया ने भी यही टेखनीक अपनाई थी कि ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा टेस्टिंग की थी अब दिली के अंदर भी हम खूब टेस्टिंग करने वाल तो डेली टेस्टिंग कर रहे हैं और अब पांसो से भी जादा हजार के करीब डेली टेस्टिंग हमारी पहुंच रही है और इसको बाते आने वाले समय में बढ़ाते जाएंगे हमने एक लाख टेस्टिंग किट्स के ओर्डर दे दिये हैं शुकरवार को से एक लाख टेस्ट लोगों को लंच कराया था और लगबख 6 क्लाइब चुनवे हजार लोगो को डिनर कराया था मेरी अप सब लोगों को मेरा भरोसा है विश्वास है कि एख भी आदमे को दिल्ली के अंदर हम भूखें नहीं सोने देंगे हम लोग छेल जैसे मैंने बताया 6,90,000 लोगों को हमने लंच कराया और 6,94,000 लोगों को हमने डिनर कराया लेकिन इसके अलावा मैं जानता हूं कि बहुत सारे लोग समाज के अपने अपने स्तर के उपर खाने के पैकेट्स बाट रहे हैं अपने अपने स्त जैसा मैंने बताया था 71,00,000 लोग जो राशन काड़ भारी हैं उनको हम हर व्यक्ति को 71,00,000 लोगों को हर व्यक्ति को साढ़े साथ किलो राशन मुफ़्ट दे रहे हैं ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनके अस राशन कारड नहीं है लेकिन वो भी बहुत गरीब हैं उनको भ चारसो एक्श स्कूलों से उनको राशन बटना चालू होगा, हमने दस लाख लोगों को हर व्यक्ति को प्रति व्यक्ति को पांच पांच किलो राशन दिया जाएगा, चार किलो गेहुं एक किलो चावल, हमने सब के लिए राशन का इंतिजाम कर लिया, अभी शुरू में दस लोगों के लिए इंतिजाम किया है, लेकिन अगर कम पड़ गया, तो हम और भी राशन ले लेंगे केंदर सरकार से, इस मामले में हमें केंदर सरकार से पूरा सहयोग मिल रहा है, मेरी आप सब लोगों से विंती ये है, सभी MLA, सभी MP, सभी counselors, वो लोग भी सुनिश्चित करें कि भीड नहीं लगनी जाए है, अगर वहाँ भीड लग गई, तो सारा lockdown का असर खतम हो जाएगा, social distancing maintain करनी है, और आपको हाय तौबा करने की जुरूरत नहीं है, आप धीरे धीरे आईए, थोड़े लोग कल आएं, थोड़े लोग परसों आएं, थोड़े लोग उसके अग लिड़ मत कीजिएगा, 421 स्कूलों में कल से राशन बटने जा रहा है, अभी फिलहाल 10 लाख लोगों का इंतजाम किया है, लेकिन और भी इंतजाम कर लेंगे अगर जुरूरत पड़ी तो, मैं पिछले दो दिन दिन से कह रहा था कि हमें PP किट्स की कमी है, लेकिन हमारे प PP किट्स कल या परसों तक हमारे पास डिलिवर हो जाएंगी, और उसके बाद से दिल्ली में जो हमारे डॉक्टर्स हैं, उनकी सुरक्षा के लिए एक बहुत महतोपून कदम होगा, तो हम सब लोग मिलके इस लडाई से जूज रहे हैं, केंदर सरकार, दिल्ली सरकार, सभी दिल्ली के लोग और मैं उमीद करता हूँ कि हम इस लडाई में जरूर कामयाब होंगे, आप स्वस्थ रहें, आपका पूरा परिवार स्वस्थ रहें, ऐसे मैं प्रभु से कामना करता हूँ, बहुत-बहुत शुक्रियां